हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बात करते हैं यूपी में जो छात्र हैं लगातार परेशान हैं बेसिक शिक्षा भर्ती। देखिए बीएड वाले छात्र छः से लेकर बारह तक की जो भर्ती है उसमें आवेदन कर सकते हैं। छः से आठ तक की वैकेंसी अगर आपको आवेदन करना है उसके लिए आप, आपको अपर प्राइमरी का जो टीईटी होता है वो क्वालिफाई करना पड़ेगा, सी tet paper two qualify करना पड़ेगा। नाइन टेन में टीजीटी और एल टी ग्रेड की भर्ती आती है यूपी में, और अगर इलेवन ट्वेल्थ की बात करें तो पीजीटी की। देखिए ये जो भर्तियाँ होती है विषयवार होती है तो इसमें पद बहुत कम होते हैं। इसकी तुलना आप प्राइमरी से बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। प्राइमरी की जो भर्ती होती है बिल्कुल सामान्य भर्ती होती है और उसमें कंपटीशन हर पद पे होता है, लेकिन इसमें क्या होता है सब्जेक्ट वाइज जो कंपटीशन वो डिवाइड हो जाता है। तो इसमें कंपटीशन थोड़ा टफ भी हो जाता है क्योंकि आपको एक सब्जेक्ट के बारे में तो पूरी जानकारी होनी भी चाहिए। और I think इस बार ये प्रपोजल बनाया जा रहा है कि जो सामान्य अध्ययन के प्रश्न हैं वो भी जोड़े जाएंगे। अब बात करते हैं जो एल एल टी ग्रेड और टी जी टी की भर्ती के बारे में तो सभी लोग जानते हैं। एल टी ग्रेड जो भर्ती होती है वो आती है राजकीय विद्यालयों से, और जो टी जी टी होती है वो होती मतलब सरकारी भर्ती, उसमें टीचर की सैलरी तो सरकारी देती है, लेकिन वो मैनेजमेंट के जो बिल्डिंग होती है स्कूल की वो मैनेजमेंट मतलब वो प्राइवेट होती है। ये पुराने स्कूल थे जिसको सरकार ने अपने मतलब कब्ज़े में ले लिया था, तो उनकी सैलरी, शिक्षकों की सैलरी सरकार देती है और बाकी जो खर्चा होता है वो अपना मैनेजमेंट करता है। अब बात करते हैं जो बहुत बहुत ज़्यादा न्यूज़ आ रही है, जब से बीएड से संबंधित न्यूज़ आई है उससे ये न्यूज़ निकल के आई है कि जो जूनियर की भर्ती है, जूनियर देखिए, जूनियर जो भर्ती है सरकारी गवर्नमेंट वाली, उसमें आपको बताते हैं कौन कौन से पद होते हैं। देखिए एक तो जूनियर होता है बेसिक शिक्षा परिषद में। देखिए बेसिक विभाग अलग है, बेसिक विभाग जो होता है उसमें दो स्कूल चलते हैं, प्राइमरी के और एक अपर प्राइमरी के। तो जो अपर प्राइमरी की भर्ती होती है या जिसे हम कह सकते हैं छः से आठ तक की भर्ती या जूनियर की वैकेंसी उसे ही बोलते हैं, तो जो वो भर्ती है वो 2013 के बाद से आज तक नहीं आई है, लगभग बारह ग्यारह साल हो चुके हैं और ये भर्ती नहीं आई है क्योंकि इसमें रोक लगी हुई है और ये सब जो भर्ती होती है प्रमोशन के द्वारा होती है। ये बहुत गलत है क्योंकि जो बीएड के छात्र हैं उनको इसमें मौका नहीं मिलता है। तो बीएड में यूपी के छात्रों को बीएड का मौका मिलता ही नहीं है, बहुत बड़ी बात है। अब बात करते हैं जो आपके एडेड होते हैं, उसमें एक भर्ती आई थी 2021 में जूनियर वाली, 1800 पदों के समथिंग I थी, इसमें 1500 पद थे और 300 के आसपास जो आपके पद थे वो प्रिंसिपल के थे। तो वो भर्ती आज तक कंप्लीट ही नहीं हो पाई है, आज तक कंप्लीट नहीं हो पाई है। तीन साल हो चुके हैं इस भर्ती के, तो 21 से 24 तीन साल आप देख सकते हैं। अब अगर हम बात करते हैं राजकीय में, क्योंकि राजकीय विद्यालय छः से बारह तक होते हैं तो वहाँ पे भर्ती नहीं आती। वहाँ पे शिक्षक कौन पढ़ाता है? वहाँ पे जो एल टी ग्रेड के शिक्षक होते हैं उन्हीं को ही ये जिम्मेदारी दी जाती है, वो छः से आठ तक पढ़ाते हैं। लेकिन यहाँ पे एक पेज फंसता है ये कि जो एल टी वाले शिक्षक होते हैं वो tet क्वालिफाई नहीं होते हैं और एन सी टी की गाइडलाइन के अनुसार छः से आठ तक वही छात्र पढ़ा सकते हैं जिन्होंने tet क्वालिफाई किया। तो वहाँ पे तो ये नियम का सीधे सीधे उल्लंघन हो रहा है, वायलेशन हो रहा है।
अब देखते वहाँ पे होता क्या है, लेकिन ये चर्चा चल रही है कि जूनियर की भर्ती निकाली जाए। अब वो जूनियर एडेड की होती है कि अपर प्राइमरी की होती है कि बेसिक शिक्षा विभाग से संचालित भर्ती होती है, वो तो आप वक्त ही बताएगा, लेकिन ये चर्चा चल रही है। अब आपको हम रिकॉर्ड दिखाते हैं कि यूपी में अभी तक शिक्षकों की भर्ती हुई है कितनी हुई है। ये बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस देख रहे हैं, ये आई थी जब बीएसपी की गवर्नमेंट थी और इसको पूरा एसपी की गवर्नमेंट ने मतलब अखिलेश यादव ने पूरा करवाया था और ये भर्ती मेरिट पे हुई थी। उसके बाद जब भी अखिलेश की सरकार थी तो भले वैकेंसी कम थी लेकिन वो हर साल लगभग आती थी। देख लीजिए यहाँ पे, फिर लगभग दस हज़ार के पदों पे 2012 में आई, फिर 2013 में आई दस हज़ार पदों पे, फिर 2013 में दो वैकेंसी आई दस दस हज़ार पदों पे, देख सकते हैं 2013 में बीस हज़ार वैकेंसी आई थी। फिर उर्दू भर्ती अलग से हुई चार हज़ार दो सौ अस्सी पदों पे। फिर ये जो उनतीस हज़ार आप देख रहे हैं ये जूनियर की भर्ती थी 2013 में ही आई थी। 2013 में भर्ती लगभग इस तरह से आपकी पचास हज़ार के आसपास हो चुकी थी। देख लीजिए यहाँ पे दस हज़ार, दस हज़ार और ये लगभग तीस हज़ार, तो पचास हज़ार ये हो गए। फिर आपकी 2014 में पंद्रह हज़ार पदों पे आई, फिर पैंतीस सौ उर्दू भर्ती आई, फिर सोलह हज़ार चार सौ अड़तालीस जून में भर्ती आई और फिर बारह हज़ार चार सौ साठ दिसंबर में भर्ती आई। उसके बाद जब योगी गवर्नमेंट आई, बीजेपी की सरकार, तो उन्होंने दो बड़ी भर्ती की, एक अड़सठ हज़ार पाँच सौ, एक उनहत्तर हज़ार। ये जो पद थे ये शिक्षा मित्र के पद थे जिस पे सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया था कि यहाँ पे भर्ती की जाए। अगर ये भर्ती दस दस हज़ार करके आती तो आज सभी छात्रों को मौका मिलता, लेकिन ये भर्ती इकट्ठे हो गए और फिर सूखा पड़ गया। उसके बाद से आज तक वैकेंसी नहीं है। लास्ट वैकेंसी 2018 में आई थी, तो आप लगभग देख छः साल हो चुके हैं ये भर्ती अभी तक प्राइमरी में कोई भर्ती नहीं आई है। तो अपर प्राइमरी की चर्चा चर्चा जो है वो चल रही है, तो जैसे उसके बारे में अपडेट मिलती है पूरी जानकारी आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।